So hey guys, video start करने से पहले ये चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस Video को लाइक कर लो। We are very close to hit one thousand subscribers, तो प्लीज़ मेरी हेल्प करा दो वन थाउजेंड सब्सक्राइबर करने के लिए। Hey guys, welcome back to Indian Petrolhead. आज हमारे पास है force की traveller. कुछ इस तरीके की इसकी चाबी आती है, आप लोग देख सकते हैं। एकदम नॉर्मल लुकिंग की आती है ये force की traveller. This is a seventeen plus one sitting वाली गाड़ी है ये, आप लोग देख सकते हैं यहाँ से। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को फुल राउंड रिव्यू दे देता हूँ। आप लोग फ्रंट लुक आप लोग यहाँ से देख ही सकते हैं। काफ़ी शानदार इस गाड़ी का लुक आप लोगों को फ्रंट में से दिखता है। अगर मैं साइड व्यू की बात करूँ तो कुछ इस तरीके की ये गाड़ी है साइड व्यू में। स्क्रीन पे आपको इसकी पूरी लेंथ जो है गाड़ी की वो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रही होगी। बाकी ये काफ़ी अच्छी लेंथ इस गाड़ी के अंदर दी गई है। और मैं बात करूँ इसके रियर लुक की, तो इसका रियर लुक कुछ इस तरीके का है। और यहाँ पे आप लोगों को स्टेयर्स दिए गए हैं ऊपर जाने के लिए। और अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी के टायर साइज़ की, तो टायर साइज़ की बात करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ, ये कंपनी फिटेड है। इसके अंदर जो है व्हील कवर आपको इस तरीके से दिए गए हैं। बीच में आप लोगों को force का लोगो है और यहाँ पे लिखा हुआ है two fifteen seventy five R fifteen, यानी फिफ्टीन इंच के इसके अंदर व्हील्स हैं, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। और विथ है इस टायर की टू फिफ्टीन, इस गाड़ी के टायर की विथ है टू फिफ्टीन। कुछ इस तरीके का इसके अंदर लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन पीछे की साइड पे आप लोगों को दिया गया है, उस साइड पे भी सेम फॉलो होता है। अगर मैं बात करूं आगे की, तो यहाँ पे भी आप लोगों को लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन इसके अंदर भी आप लोगों को आगे भी देखने मिलता है, विथ एक शॉक एब्जॉर्बर इसके अंदर देखने मिलता है। अब आप लोगों को मैंने बता ही दिया है, इसका मैसिव आप लोग विंडोज़ है इस गाड़ी के अंदर। विंडोज़ काफ़ी मैसिव इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को देखने मिलते हैं। और ये तीन विंडोज़ के साथ आती है। ये वाला जो वेरिएंट है ये ए वन टू थ्री, तो थ्री विंडोज़ इसके अंदर आपको देखने मिलते हैं। और traveller की यहाँ पे मस्त स्टिकरिंग आप लोगों को यहाँ पे देखने मिलती है। कुछ इस तरीके की स्टिकरिंग जो है यहाँ पे आप लोगों को देखने मिलती है। अगर मैं बात करूँ पीछे से, तो यहाँ पे आप लोगों को traveller सुपर का यहाँ पे बैजिंग देखने मिलती है और यहाँ पे force की बैजिंग देखने मिलती है। मैं बता दूँ कि force ने जो है ये गाड़ी जो है मर्सिडीज़ इंस्पायर्ड है और कुछ इस तरीके की यहाँ से जो आप गाड़ी है यहाँ पे से देख सकते हैं। लोगों को अंदर ले जाता हूँ, पर अंदर ले जाने से पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं डोर हैंडल है जो कि ब्लैक कलर के अंदर इसके अंदर आपको दिए गए हैं। और यहाँ पे मैसिव आप लोगों को जो है ओ आर वी एम्स इसके अंदर देखने मिलते हैं और डबल साइड के है। यहाँ पे आपको नीचे भी एक और मतलब मिरर दिया गया है और ऊपर भी। यहाँ पे जो नीचे वाला है ब्लाइंड स्पॉट कवर कर लेता है। ये बहुत लंबी गाड़ी है तो इसके अंदर आप लोगों को ब्लाइंड स्पॉट बहुत ज़्यादा देखने मिलता है। तो ये जो नीचे वाला कंपनी ने दिया हुआ है ये मिरर, तो ये ब्लाइंड स्पॉट भी कवर कर लेता है। अगर मैं अंदर जाने की बात करूँ तो इसके अंदर से ऐसे आपको ऐसा दबाना होगा इसको, ये होल को, तो ये अंदर जाके जाने के लिए ये जो है पूरी तरीके से खुलता है। और डोर वाइड ओपनिंग की बात करूँ तो इसके अंदर भी आप लोग देख सकते हैं टाटा अल्ट्रोस जैसा, टाटा पंच जैसा आप लोगों को फुल 90 डिग्री इसके अंदर डोर ओपनिंग मिलता है इनग्रेस आउटग्रेस के लिए। नहीं, और कुछ इस तरीके से जो है सीट ऐसे फोल्ड हो जाता है और काफ़ी अच्छा। अगर मैं बात करूँ इनग्रेस आउटग्रेस के लिए तो इस गाड़ी के अंदर काफ़ी अच्छा आप लोगों को इनग्रेस आउटग्रेस मिलेगा इस गाड़ी के अंदर। और मैं बात करूँ यहाँ पे सीटिंग की तो काफ़ी अच्छी अपहोल्स्ट्री के साथ आपको यहाँ पे सीट देखने मिलती है। और यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं वुडन हैंडल के साथ यहाँ पे आपको जो है सीट मिलती है। अगर मैं सीट की कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो टू बाई वन की इसके अंदर आपको कॉन्फ़िगरेशन सीट के अंदर मिलती है। अब ये मेरे को पक्का पता नहीं है कि ये जो फ़ैन है ये कंपनी फिटेड है या बाहर से है, लेकिन यहाँ पे इस, इस गाड़ी के अंदर जो फ़ैन आप लोगों को अंदर ही दिए गए हैं। अगर मैं बात करूँ विंडो की तो विंडो जो अपने रेट्रो स्टाइल जो होती है विंडोज़ उसी टाइप की है। यहाँ से दबाएंगे और यहाँ से ये जो है विंडो इस तरीके से खुल जाती है। और कुछ इस तरीके का अगर मैं बात करूँ तो फ्रंट का इसके अंदर आपको देखने को मिलता है कुछ इस तरीके से। फ्रंट का आपको इसके अंदर देखने मिलता है। यहाँ पे मैं बात करूँ तो एक ग्लव बॉक्स जैसा मिला है बीच में, हैंडरेस्ट जैसा। यहाँ पे आप लोगों को मिलता है 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। और इसका रिवर्स गियर आप लोग देख सकते हैं कि पीछे की स्टाइल, पीछे से लगता है। कुछ गाड़ियों में जो अगर मैं कारों की बात करूं तो आगे से लगता है, और कुछ गाड़ियों में 6 गियर के बाद यहाँ पे होता है गियर। लेकिन इसके अंदर बहुत ही अच्छा एक कॉन्फ़िगरेशन दिया गया है। अगर कभी भी ड्राइवर कंफ्यूज हो जाता है तो उसको मालूम है कि रिवर्स गियर कहाँ पे डालना है। और यहाँ से ही रिवर्स गियर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से रिवर्स गियर उठ के डलता है। अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को सारे स्विचेस के कंट्रोल दिए, आ, सारी चीज़ों के कंट्रोल दिए गए हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हेडलाइट, हेडलाइट लेवलर है, फिर यहाँ पे लाइट्स के हैं, फिर बहुत सारे इसके अंदर आप लोगों को जो है कंट्रोल देखने मिलते हैं। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का, अ, सिगरेट पोर्ट भी यहाँ पे देखने मिलता है। और यहाँ पे आप लोगों को 5 वोल्ट और 1 एम्पियर का और 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर का यहाँ पे जो है आपको यूएसबी इसके अंदर देखने मिलता है। और काफ़ी अच्छा इंटीरियर की अगर मैं बात करूँ तो force जो है अपने सब लोगों को ध्यान में रख के इसका इंटीरियर अच्छे से डिज़ाइन किया है। ऐसा कोई भी ऐसा लग नहीं रहा है कि पुराना इंटीरियर है और एकदम, अ, पॉलिश्ड इंटीरियर इस गाड़ी का दिखता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम के लिए आप लोगों को बहुत ही अच्छा यहाँ पे, अ, सिस्टम दिया गया है म्यूज़िक कंट्रोल्स के लिए। और अगर मैं म्यूज़िक कंट्रोल्स की बात करूँ तो यहाँ पे इस गाड़ी के अंदर रियर में आपको यहाँ पे म्यूज़िक कंट्रोल्स, अ, म्यूज़िक स्पीकर दिए गए हैं। एक्चुअल में मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अब चलते हैं पीछे की साइड।
तो यहाँ पे भी आप लोगों को एक सीट या अगर आप बेड कन्वर्ट कर, हाँ, अगर यहाँ पे आप लोगों को बेड या सीट कन्वर्जन करवाना है तो ये सब कुछ अवेलेबल है।
बेड बनाया पीछे।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे जो है बेड बनाया गया है ड्राइवर या को ड्राइवर के लिए, सोफ़ा कम बेड इसको आप लोग बोल सकते हैं। तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एडजस्टमेंट दी गई है ताकि आपकी जो सीट है वो आगे पीछे हो सके। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ सीट आगे पीछे एडजस्ट करके। जो है सीट रिक्लाइन होती है, नॉर्मल सीट कुछ इस तरीके की और ये रिक्लाइन सीट इस तरीके की है। सारा काम इस बटन को दबाने के दबा के होता है और ये जो है सीट अपनी जगह पे वापस आ गई है। अगर मैं बात करूँ सीट के पीछे आपको क्या क्या एमिनिटीज़ मिलती है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक बॉटल होल्डर है और यहाँ पे एक नेट या मैश आप लोग बोल सकते हैं जो कि मैगजीन के लिए दी गई है। और यहाँ पे आप लोगों को जो है दो ग्रैब हैंडल इसके अंदर आप लोगों को देखने मिलते हैं। कुछ इस तरीके की सारी सीटों के अंदर जो भी कन्फिग्रेशन है वो कुछ इस तरीके की है। अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक इमरजेंसी बटन दिया गया है। अगर आपको कभी भी ड्राइवर के साथ अगर कोऑर्डिनेट ना कर पाए तो यहाँ पे से आप लोग जो है बटन प्रेस करके आप लोग बातचीत कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को रीडिंग लैंप दिए गए हैं, बहुत सारे लैंप है, हर सीट के ऊपर नहीं है लेकिन आप लोग देख सकते हैं इस लैंप को। और यहाँ पे जो है सीलिंग लाइट यहाँ पे लगी हुई है पूरी गाड़ी में। जो अगर लाइट की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को दी गई। ये गाड़ी जो है ये एसी वाली गाड़ी है, तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूँ एसी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं और ये बाहर से लगे हुए हैं बहुत सारे स्विचेस। ये है एसी के कंट्रोल्स और ये है एसी वेंट्स, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को एसी वेंट्स इधर आगे की साइड पे चार हैं और पीछे की साइड पे आप लोगों को चार एसी वेंट्स दिए गए हैं। और अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो यहाँ पे एक टीवी भी फिट किया हुआ है लोगों के इंफोटेनमेंट के लिए या कोई भी एंटरटेनमेंट के लिए, यहाँ पे आप लोगों को एक टीवी भी फिट करा हुआ दिखता है। और इसको काफ़ी अच्छी तरीके से आप लोग देख सकते हैं इंटीग्रेट किया है। यहाँ पे अगर मैंने इसको इस तरीके से लगा दिया तो टीवी नहीं दिख रहा है, लेकिन आप लोग ये पूरे चीज़ जो है वो आप लोग अगर मैं वाइड एंगल व्यू से बताऊँ तो इस तरीके के दिखती है। और यहाँ की अगर मैं बात करूँ पीछे कंफर्ट की सीट, अगर मैं सीट कंफर्ट की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा इसके अंदर सीट कंफर्ट आप लोगों को देखने मिलता है। और मैं यहाँ पे आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पे लेग रेस्ट भी है, यहाँ पे अगर आपने पैर रखना है तो ये रख सकते हैं। और हाइट की तो मैं बात कर ही नहीं सकता क्योंकि हाइट तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर हेडरूम आप लोगों को बहुत देखने मिलता है। नी रूम की मैं बात करूँ तो नी रूम भी काफ़ी एफिशिएंट है इस गाड़ी के अंदर, काफ़ी अच्छा नी रूम आपको इसके अंदर भी देखने मिलता है। और यहाँ पे जो है यहाँ पे आपको कोई भी चार्जिंग या कुछ भी के लिए भी दिया नहीं गया है, लेकिन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो यहाँ पे टू कॉन्फ़िगरेशन वाली सीट है, यहाँ पे आप लोगों को जो है चार्जिंग पोर्ट देखने को यहाँ पे मिलता है। और ये सारा जो कॉन्फ़िगरेशन है आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट है, वही जो आप लोगों को मैंने आगे बताया था फाइव वोल्ट वन एम्पियर और five volt two point one ampere का यहाँ पे आप लोगों को जो है चीज़ें देखने मिलती हैं। कुछ इस तरीके का बहुत ही अच्छा स्टाइल अगर फिनिश लुक आता है। और काफ़ी लोग जो है ये वाली गाड़ी का कॉन्फ़िगरेशन खरीद के काफ़ी लोग हैं इसको मोटर होम में कन्वर्ट कर देते हैं, तो काफ़ी अच्छा वो भी लगता है।
और काफ़ी अच्छी, मतलब बहुत अलग अलग चीज़ें हैं जो लोग इस गाड़ी के साथ करते हैं। इसका एम्बुलेंस बनाते हैं, इसका बहुत सारे यूजेस में आती है ये गाड़ी और बहुत सारे कॉन्फ़िगरेशन में भी आती है गाड़ी। तो कुछ इस तरीके का आप लोगों को मैंने जो है इंटीरियर अच्छे से बता दिया है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे, तो हैंड ब्रेक कुछ इस तरीके का जो नॉर्मल है वही दिया गया है। कभी को, कुछ गाड़ियों में जो हैंड ब्रेक आता है वो आगे की साइड आता है, लेकिन नहीं, यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी अच्छा हैंडी फीचर दिया है। अगर आप एल एम वी कोई गाड़ी चला रहे हैं तो आप लोगों को आदत पड़ेगी यहाँ की। यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट एड बॉक्स भी दिया गया है और यहाँ पे आप लोगों को जो है फायर एक्सटिंग्विशर देखने मिलता है। और सेम मैंने आपको बताया, यहाँ पे आप लोगों को जो है यूएसबी पोर्ट इसके अंदर देखने मिलता है। तो कुछ इस तरीके से मैंने आप लोगों को पूरी गाड़ी का इंटीरियर बता दिया है। कुछ अच्छा इंटीरियर आप लोग देख सकते हैं इस गाड़ी के अंदर, कुछ इस तरीके का, और वो बहुत ही अच्छा रेट्रो फिनिश के साथ मैं अभी भी बता रहा हूँ। और हाँ, मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना भूल गया कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं इमरजेंसी एग्जिट है। तो ये वाला शायद कांच टूटता है या नहीं, सॉरी, ये जो बैक का डोर है इसको खोल के जो है इमरजेंसी एग्जिट इस गाड़ी के अंदर पीछे की साइड पे आप लोगों को दिया गया है। और कुछ इस तरीके की ये गाड़ी मैंने आप लोगों को बार बार बता रहा हूँ, बहुत ही अच्छी है। इसके अंदर इन्फिनिटी के साउंड सिस्टम लगे, आप लोग देख सकते हैं इन्फिनिटी के साउंड सिस्टम। और जो मेन डेक है वो है सोनी का, और काफ़ी अच्छा है, काफ़ी। और सॉरी, फ्लोर बताना मैं आप लोगों को भूल गया हूँ, फ्लोरिंग आप लोग देख सकते हैं एकदम नॉर्मल फ्लोरिंग है, का कोई ऐसा वो नहीं है कि फ्लोरिंग के अंदर कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो। और अभी मैं आप लोगों को ड्राइवर सीट से आपको पूरा व्यू दिखाता हूँ। तो बाहर निकलना है तो क्या करना है, देखो ये, ये यहाँ पे एक हैंडल दिया गया है, इसको ऊपर खींचेंगे और ये सीट को जो है पीछे की साइड पे इस तरीके से पुश कर देंगे, तो ये वो जो सीट है पूरी वहाँ पे रिक्लाइन हो जाती है। और यहाँ पे उतरने के लिए यहाँ पे आप लोगों को एक ग्रैब हैंडल दिया गया है, तो कुछ इस तरीके से आप लोग जो है इस गाड़ी के अंदर से उतर सकते हैं। और काफ़ी ह्यूज है, आप लोग अगर मैं हाइट की बात करूँगा तो सब कुछ आप लोगों को जो है अपनी स्क्रीन पे देखने मिलेगा। मेन चीज़ यहाँ पे आप लोगों को पावर विंडो दी गई है आगे की साइड पे, ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए यहाँ पे आप लोगों को पावर विंडो दी गई है। हाइट आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी मैसिव हाइट इसके अंदर आप लोगों को देखने मिलती है। लेंथ भी इसकी काफ़ी मैसिव है, वो सब आपको स्क्रीन पे जो है देखने मिलेगी। अब आगे की साइड से मैं बात करूँ तो कुछ इस तरीके का जो आता है इसके अंदर। और अगर इंजन सीसी की मैं बात करूँ तो 2.6 लीटर का इसके अंदर इंजन आप लोगों को देखने मिलता है। और कुछ इस तरीके की आगे फॉग लैंप लगी है और ये बुल बार आप लोगों को यहाँ पे देखने मिलती है। हेडलाइट की मैं बात करूँ तो स्मोक फिनिश के साथ आप लोगों को जो है, सॉरी, यहाँ पे अंदर इंटीरियर इसका ब्लैक है और ये फुल एलईडी आप लोगों को जो है साइड इंडिकेटर देखने मिलते हैं। यहाँ पे आपको हेलोजन है और यहाँ पे आपको हेलोजन है। तो कुछ इस तरीके की इसकी हेडलाइट। डीजल फ्यूल फिलिंग का यहाँ पे आप लोगों को कैप दिया गया है और यहाँ पे जो है गाड़ी की चाबी लगती है और यहाँ से जो है गाड़ी का फ्यूल डीजल का खुलता है। टैंक का साइज़ आप लोग, टैंक का लीटर कितना है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी इस गाड़ी का जो एवरेज निकलता है, जो रनिंग एवरेज है इसका, ये 10 के आसपास ये गाड़ी जो एवरेज देती है। मैं बात करूँ ड्राइवर साइड से तो सेम आपको यही जो है यहाँ पे बटन दबाना है और ये डोर यहाँ से खुलेगा। काफ़ी ह्यूज आप लोगों को यहाँ पे डोर मिलता है। और सेकंड चीज़, यहाँ पे आपको दोनों ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए यहाँ पे विंडोज़ कंट्रोल यहाँ पे आप लोगों को देखने मिलता है। यहाँ आपको ग्रैब हैंडल मिलता है जो कि काफ़ी सॉफ्ट टच है इसके अंदर। बाकी यहाँ पे सीट आप लोग बहुत सारी टाइप से एडजस्ट कर सकते हैं। लगभग सिक्स वे सीट एडजस्टेबल है यहाँ पे। यहाँ ये गाड़ी का जैक आप लोग यहाँ देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो है एम्पलीफायर लगा हुआ है गाड़ी के लिए। और कुछ इस तरीके का जो है इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को इंटीरियर देखने मिलता है। यहाँ पे हॉर्न है, ये राइट हैंड साइड का जो स्टॉक है यहाँ पे आप लोगों को देखने मिलता है, जो कि लाइट कंट्रोल्स है। और यहाँ पे आप लोगों को जो लेफ्ट हैंड साइड का जो वाइपर के लिए कंट्रोल्स है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को स्पीडोमीटर मिलता है और ये गाड़ी का स्पीड लगभग 80 के ऊपर जो है लॉक होता है। बाकी यहाँ पे आप लोगों को आरपीएम मीटर और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो कि थ्री मेरे ख्याल से 2.1 इंचेस की इसके अंदर आप लोगों को स्क्रीन देखने मिलती है फॉर फ्यूल और बाकी सारे नेविगेशन के लिए शायद है ये। और कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो इंटीरियर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे भी जे बी सी का जो है आप लोगों को स्पीकर सेटअप मिलता है। दो यहाँ पे भी आप लोगों को एसी वेंट्स दिए गए हैं। यहाँ से जो है एसी जो अपनी हवा अंदर खींचता है। बाकी कुछ इस तरीके का आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा यहाँ पे आप लोगों को डोर साइज़ मिलता है। बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया। अंदर से खोलने के लिए कुछ इस तरीके के लिए ये आती है नॉब। बाकी गाड़ी आप लोगों के सामने है और कुछ इस तरीके की ये गाड़ी आप लोगों को देखने मिलती है। बाकी इसके अंदर भी आप लोगों को जो है चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। कैमरे की यहाँ पे कोई भी प्लेसमेंट देखने नहीं मिल रही है। और ये गाड़ी भी है बी एस सिक्स कंप्लाइंट। और यहाँ पे आप लोग कुछ इस तरीके से जो गाड़ी का बैक लुक है वो इस तरीके से देख सकते हैं। और ये गाड़ी जो है टूर्स एंड ट्रैवल्स में चलती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मान्या ट्रैवल्स के नाम से ये गाड़ी जो है चलती है। इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैं आप लोगों को Video में भी एक बार कॉन्टैक्ट डिटेल्स बता देता हूँ। और अगर कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं। कहीं पे भी आप लोगों को टूर पे जाना है, कहीं पे भी जाना है तो काफ़ी रीजनेबल प्राइस में आप लोग यहाँ पे से कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी ये गाड़ी बहुत ही अच्छी है। जो भी आप लोगों को बात करनी है ये नंबर आप लोगों को दिया गया है, इसके ऊपर आप लोग कॉल करके बात कर सकते हैं। और गाड़ी ये टूर के लिए अवेलेबल रहती है, आप लोग फ़ोन करके कभी भी इसकी गाड़ी की जो है बुकिंग आप लोग करा सकते हैं।